हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं पुदीने की चटनी। तो ये देखें, मैंने ये पुदीना ले लिया है, बहुत ही फ्रेश फ्रेश अपने किचन गार्डन का पुदीना है। तो इसके सारे जो लीव्स हैं, पत्ते हैं, वो अलग से निकाल रही हैं, साफ़ कर लिया अच्छे से इसको। तो और साथ में मैंने लिया है प्याज। ये तीन से चार प्याज हैं जो ऐसे मैंने फाइनली चॉप कर लिए हैं। तो उसके बाद साथ में मैंने ले लिया है हरा धनिया। हरा धनिया ऑप्शनल है, अगर अवेलेबल है तो आप ले सकते हैं, अगर नहीं तो वैसे भी चलेगा। और साथ में ली है हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से आप ले सकते हो, अगर तीखा खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा हरी मिर्च ले लें। तो फ्रेंड्स, हम चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। तो सबसे पहले मैंने लिया है मिक्सी का जार, इसमें हम डाल देंगे पुदीना और उसके बाद इसमें हम डालेंगे प्याज, फिर से धनिया डाल देंगे और उसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। ऊपर से फिर से दोबारा हम डालेंगे प्याज और पुदीना। साथ में मैं डालूंगी नमक। तो नमक अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हो। अगर तीखा खाना पसंद करते हो तो थोड़ा ज़्यादा नमक डाल लें, नहीं तो थोड़ा कम नमक भी डाल सकते हैं। और फिर हम इस मिक्सी के जार को ढक्कन लगाएंगे और इसको चला लेंगे। ये देखें, ये मैंने ऐसे ढक्कन लगा दिया है। अब इसको हम चला देंगे और अच्छी तरह इसको मैंने प्रॉपरली चॉप करना है। थोड़ा टाइम लगेगा, दो से तीन मिनट भी लग सकते हैं। ढक्कन को हमने प्रॉपरली लगाना है ताकि मिक्सी चलते वक्त कहीं खुल ना जाए। तो दो से तीन मिनट लगेंगे, चटनी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखें, अब आपको दिखाई दे ही रहा होगा कि चटनी लगभग बन गई है। तो पुदीने की चटनी जो होती है हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। तो ये देखें, मैंने इसे बाउल में निकाला है, कितनी बढ़िया चटनी बनके तैयार हो गई है। आप इसी तरीके से चटनी बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और फुलके के साथ खाएंगे, जहाँ राइस के साथ खाएंगे, जहाँ दही में डाल के खा सकते हैं, आप सैंडविच पे भी लगा सकते हैं। तो ऐसी चटनी जो है बहुत टेस्टी लगती है गर्मियों में। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से बनाएं और चटनी खाएं।